पिछले हफ्ते हम बात कर रहे थे और जब हमने देखा था एक बड़ी गिरावट डाउ में आ रही थी, दो दिनों से लगातार बड़ी बड़ी गिरावट देखी थी, हमारे बाजार पर थोड़ा इंपैक्ट आया था, पर आपने कहा था कि अब यहां से और वीकनेस आप नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अनदर 500-600 पॉइंट गिर सकता है। और एक इंटरेस्टिंग लेवल की भी आपने बात करी थी जहां पर आपको डाउ का सपोर्ट दिख रहा था। एक बार पहले वो बाइट प्ले करते हैं और फिर समझेंगे अनिल जी से कि ये प्रेडिक्शन कैसे करी।
मेरे ख्याल से तीस पाँच सौ तीस छह सौ बस वहां पे आपको डाउ सपोर्ट ले लेगा। चार सौ पाँच सौ पॉइंट अगर नीचे आता है तीस पाँच सौ तीस छह सौ तो वहां रुक जाएगा।
वहां रुक जाएगा।
अब वो एक दिन में आता है, तीन दिन में आता है, ब्रॉडली लेवल वो आएंगे तीस पाँच सौ से तीस छह सौ।
फ्राइडे की बात थी अनिल जी, ये तीस पाँच सौ तीस छह सौ का सपोर्ट आपने देखा था। कल और परसों दोनों दिन बाजार कमजोर रहे, कल भी काफी कमजोर शुरुआत हुई थी, ढाई सौ अंक नीचे खुले थे अमेरिकी बाजार। कल का लो तीस पाँच सौ पचास है, परसों का भी लो ऑलमोस्ट इसी लेवल के आसपास था,
फ्राइडे का भी तीन सौ पाँच सौ इक्यावन
पांच सौ इक्यावन उसी लेवल का था। कहां से निकाला सर ये?
एवरेज पाँच सौ छह सौ की। <laughs> नहीं दीप, मैं उस दिन मैं शुक्रवार को मैं बात भी कर रहा था कि आमतौर पर जनरली जितनी क्लोजली लेवल्स में निफ्टी बैंक निफ्टी के निकाल पाता हूँ उतने तो डाउ के नहीं निकाल पाता, लेकिन हाँ कुछ कुछ बड़े लेवल ध्यान में रह जाते हैं कि जहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है या जहाँ इंपॉर्टेंट रुकावट हो सकती है, उससे अंदाजा लग जाता है कि हाँ भाई, क्योंकि क्या है अल्टीमेटली कुछ भी कहो डाउ देखकर थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं सही, थोड़ा बहुत तो मन बनता बिगड़ता है, तो अगर मन बन, बनता बिगड़ता तो नज़र तो रखनी पड़ेगी।
हाँ जी, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली,
सो वो लग रहा था कि तीस पाँच सौ तीस छह सौ की रेंज में डाउ एक बार रुकेगा, वहाँ पर अपना करेक्शन पूरा करने की कोशिश करेगा और फॉर्चुनेटली वो हो भी गया, डबल बॉटम बना दिया। शुक्रवार के दिन भी तीस पाँच सौ पचास का बॉटम था और कल भी तीस पाँच सौ पचास का। और इसलिए कल जब हम बात कर भी रहे थे दोपहर में भी ढाई बजे की, अब देखना ये कि आ, हमें देखकर डाउ सुधर जाता है या डाउ को देखकर हमें कल सुबह बिगड़ना है।
हम्म, हम बिगड़ हैं एग्जैक्टली,
सो फिर खुला वही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर, वहां से रिकवर हो गया।
यस सर,
तो हमारे बाजारों ने कल अमेरिकी बाजारों को डायरेक्शन देने की कोशिश की।
एब्सोल्युटली,
सो I think पूरी तरह से इवेंट में जाने के पहले जो America के बाजार हल्के हैं और उस हल्के बाजारों में जाहिर सी बात है कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के आसपास है। अच्छी बात क्या है? अच्छी बात यह है दीप कि अमेरिकी बाजारों ने बड़ी इवेंट के पहले कमजोर होने के बावजूद जो बड़ा सपोर्ट लेवल है उसे तोड़ा नहीं है। अब चूंकि मजबूती के साथ बंद हुए हैं और आज का सेशन और है वो America में देखना है। दोनों तरह की चीजें हैं। अगर आप मजबूती के साथ जाते हैं तो फिर वो डर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि फेड की मीटिंग के फैसले के बाद कमजोर हो जाए, और कमजोरी के साथ जाते तो ये डर रहता है कि कहीं आप अहम सपोर्ट लेवल को तोड़ न दे।
एग्जैक्टली,
तो ये वाली रिस्क कम हो गई। जब आज अब आप इकतीस हजार एक सौ के आसपास आ गए, ठीक है, तो आपको फ्लोर तो बन गया।
हाँ, एक फ्लोर मिल गया, हाँ
सो एक अच्छी चीज जो हुई है वो ये कि अमेरिकी बाजारों में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, अब मैं ये चाहता हूं कि अगर आज रात America में सुस्ती भरा सेशन रहे, थोड़ा कमजोरी का, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
राइट, एब्सोल्युटली,
इस कल की जो आज से जो मीटिंग शुरू हुई, कल फैसला आएगा, हम परसों सुबह रिएक्शन देंगे। तो मुझे लगता है कि अगर थोड़ा आज हल्का भी रहे तो बेहतर है। आज एकदम से चढ़ के ना आए अमेरिकी बाजार तो बढ़िया है।
हाँ, फिर फिर पोजीशन हल्की रहेगी, राइट,
हाँ हाँ, भले आप है ना इकतीस सात सौ, तीस सात सौ आठ सौ के आसपास, नौ सौ के आसपास बंद हो जाए, तीस पाँच सौ आपका सपोर्ट है तो आप वो तोड़ेंगे भी नहीं सपोर्ट के नजदीक, और हल्के भी बंद हुए हैं।
क्योंकि अभी तक का जो पिछले दो तीन बार का एक्सपीरियंस वो अच्छा नहीं है।
यस सर
जब जब भी मजबूती के साथ इवेंट के पहले गए ठुकाई हुई है और उसके बाद वो अलग बात है कि हमारे बाजार उसमें मौका देखते हैं। एक चीज दीप जो है ना मैं कहना चाहता हूँ अमेरिकी बाजारों को देखकर जो हमें समझ में आ रहा है वो ये है कि भारतीय बाजारों ने पूरा मन बना लिया। जिस दिन America की वजह से मूड खराब होगा वहां लोअर लेवल से रिकवरी आएगी आएगी।
मौका आएगा।
ये आपके लिए एक हाई रिस्क कॉन्ट्रा ट्रेड बहुत ही रिवॉर्डिंग हो रहा है। अगर आपने वो रिस्क लेने की ताकत आ गई, वो माइंडसेट बना ली और आपने वो ट्रेड ले लिया तो भरपूर पैसा दिन में बन रहा है।
यस
और ये कल भी हुआ और पहले भी तीन बार हो चुका है।
कल तो हुआ है। Right
सो अब की बार हम इसको और ज्यादा ध्यान से रखेंगे कि क्या चौथी बार भी ऐसा ही करेगा और करने की पूरी संभावना है।
right
सो I think वो एक अच्छा अमेरिकी बाजारों से सब संकेत ठीक है एक्सेप्ट एक साढ़े तीन परसेंट के आसपास के BondYield.
BondYield
इसका मतलब ये कि ब्याज दरें बढ़ेगी, जमकर बढ़ेंगी, पौन परसेंट तो गिवन है। और मेरे ख्याल से लाइफ में अमेरिकी बाजारों के इतिहास में ऐसा पहले शायद कभी हुआ नहीं कि लगातार तीन बार पौन परसेंट बढ़े, जहां तक मुझे याद है।
गिवन है। हाँ हाँ।
एक बार इस पर भी हम रिसर्च करके देखेंगे, बग्गा साहब से भी पूछेंगे।
निकाल लेंगे। जी।
लेकिन लगातार तीन बार पौन परसेंट बढ़ना बड़ी बात है America में, और अगर एक परसेंट कर दिया तो कोहराम ही कर देंगे फिर तो।
बहुत बड़ी बात। <laughs> अट्ठारह परसेंट है वैसे अभी जो मान रहे हैं हाँ घट रहे हैं।
हाँ, धीरे धीरे घट रहे हैं। बत्तीस तैंतीस परसेंट जो थे उससे अठारह परसेंट रह गए।
यस सर अठारह परसेंट रह गए।
अठारह परसेंट लोग ये मान रहे हैं America में आज के ब्याज दरें एक परसेंट बढ़ सकती है और बाकी बयासी परसेंट का मानना है कि पौन परसेंट बढ़ेगी। यही आंकड़ा जब जिस दिन महंगाई का आंकड़ा आया था उस दिन अड़तीस परसेंट तक पहुंच गए।
यस सर थर्टी टू हो गया था अब एक परसेंट के लिए अड़सठ बोल रहे थे पौन परसेंट।
हाँ, बत्तीस और अड़सठ था, बराबर है।
हाँ बत्तीस और अड़सठ था।
तो बत्तीस परसेंट लोग तब ये मानते थे कि हम ऐसा करेंगे।
हम्म, ऐसा करेंगे।
Let's see क्या होता है।
<laughs> बिल्कुल। तो चलिए आज हो रही है बैठक शुरू, कल शाम को रिएक्शन आएगा हमारे बाजार, परसों सुबह इस पर करेंगे रिएक्ट। तो अभी भी दो पूरे ट्रेडिंग सेशन है फेड पॉलिसी पहले से पहले जो हमारे बाजार रिएक्ट करने वाले हैं।